नमस्कार, सुलगता सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। दिल्ली के कट्टर ईमानदार सीएम अरविंद केजरीवाल भ्रष्टाचार के मामले में फंसे हुए हैं। मुसीबत ऐसी है कि दूर दूर तक कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही। लोकसभा चुनाव के बीच तिहाड़ में केजरीवाल बेचैन हो उठे हैं, लेकिन कुछ कर नहीं पा रहे। हालांकि केजरीवाल की पत्नी गैर मौजूदगी में सुनीता केजरीवाल ने उनकी जगह ले ली है, यानी कि चुनाव प्रचार का जो पूरा कमान है उन्होंने संभाल लिया है। चुनाव प्रचार करती नजर आ रही हैं, लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि पार्टी के कई बड़े नेता सलाखों के पीछे हैं और कई का नंबर लगता दिख रहा है। एक के बाद एक आप नेताओं पर जांच एजेंसी का शिकंजा कसता जा रहा है। वहीं कोर्ट की तरफ से भी इनको राहत नहीं मिल रही है। अब Aam Aadmi Party के एक और विधायक की मुश्किलें बढ़ गई हैं। चारों तरफ से मुसीबत में घिरी पार्टी और नेताओं पर तमाम तरह के सवाल सुलग रहे हैं। Aam Aadmi Party के अंदर क्यों मचा बवाल? आप नेताओं की कैसे बढ़ रही मुश्किलें? कोर्ट के नोटिस से क्यों डरे आप विधायक? जेल में क्यों परेशान हुए सीएम केजरीवाल? इन सवालों ने सियासी पारा हाई कर दिया है और तिहाड़ में केजरीवाल की टेंशन और ज्यादा बढ़ा दी है। जिस तरह से लगातार आप विधायकों को ईडी का समन और कोर्ट का नोटिस मिल रहा है, उससे पार्टी के अंदर बवाल मचा हुआ है। किसी न किसी मामले में आप नेताओं पर शिकंजा कसता जा रहा है, जिसने केजरीवाल को बेचैन कर दिया है। स्टोरी में आगे बताएंगे केजरीवाल से मुलाकात के बाद आतिशी ने क्या कहा, लेकिन सबसे पहले बात मुश्किल में फंसे एक और आप विधायक की। दरअसल दिल्ली में Aam Aadmi Party के एक और विधायक की मुश्किलें बढ़ गई हैं। Delhi High Court ने Aam Aadmi Party के विधायक अब्दुल रहमान और उनकी पत्नी अस्मा बेगम को एक मामले में नोटिस जारी किया है। दरअसल दंपति के खिलाफ एक सरकारी स्कूल के प्रिंसिपल को धमकाने और हमला करने का आरोप है, जिस पर पीड़ित की अपील मंजूर करते हुए हाईकोर्ट में नोटिस जारी किया है। मामला 2009 का है, जिस पर स्पेशल एमपी एमएलए कोर्ट ने Aam Aadmi Party के विधायक अब्दुल रहमान और उनकी पत्नी को दोषी ठहराते हुए प्रोबेशन पर छोड़ दिया है। मामले में पीड़ित प्रिंसिपल ने TrialCourt के आदेश को Delhi High Court में चुनौती दी थी, जिस पर कोर्ट ने नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। सीलमपुर से आप विधायक अब्दुल रहमान के खिलाफ ये मामला 4 फरवरी 2009 का है।
5 फरवरी 2009 को विधायक के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई गई थी। दिल्ली के RouseAvenueCourt ने पिछले साल फैसला सुनाते हुए कहा था कि अभियोजन पक्ष विधायक और उनकी पत्नी पर लगे इल्जाम साबित करने में कामयाब हुआ है। बता दें कि मामले में कोई एमएलसी और एफआईआर में लिखाए गए चश्मदीदों में से एक का भी बयान दर्ज नहीं कराया गया था। हालांकि बाद में अदालत ने प्रोबेशन पर विधायक को छोड़ दिया था। अब आपको बताते हैं कि दरअसल हुआ क्या था, पूरा मामला क्या है। आप विधायक और उनकी पत्नी के खिलाफ यह मामला 2009 से जुड़ा है। 5 फरवरी 2009 को जाफराबाद के जीनत महल सर्वोदय विद्यालय की तत्कालीन प्रधानाचार्य रजिया बेगम ने सीलमपुर थाने में केस दर्ज कराया था। उनका कहना था कि 4 फरवरी की सुबह अब्दुल रहमान की पत्नी आसमा स्कूल के अंदर घुस आई। आरोप है कि आसमा ने प्रधानाचार्य को थप्पड़ मार दिया। यही नहीं, कुछ देर बाद Aam Aadmi Party के विधायक अब्दुल रहमान भी अपने साथियों के साथ स्कूल के अंदर आए। उसने रजिया को जान से मारने की धमकी देकर गाली गलौज तक की, लेकिन स्कूल के प्रिंसिपल के साथ मारपीट और धमकी देना Aam Aadmi Party के विधायक को भारी पड़ गया। सीलमपुर थाने में स्कूल प्रिंसिपल की शिकायत पर पुलिस ने केस दर्ज कर दिया। इसके बाद दिल्ली के RouseAvenueCourt में इस मामले में सुनवाई हुई। दोनों पक्षों की दलीलें सुनने के बाद कोर्ट ने 29 अप्रैल को Aam Aadmi Party के विधायक अब्दुल रहमान को धारा के तहत दोषी करार दिया। साथ ही उनकी पत्नी आसमा पर भी अपराध सिद्ध हो गया। बता दें कि अब्दुल रहमान दिल्ली के सीलमपुर सीट से आप विधायक हैं। तो इस तरह से आप विधायक की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं और अब कोर्ट से नोटिस मिलने के बाद पार्टी में हड़कंप मचा हुआ है, क्योंकि पार्टी के अंदर कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। ऐसे समय में कोर्ट से नोटिस आना बड़ी मुसीबत दिख रहा है। बता दें कि हाल ही में ओखला सीट से आप विधायक अमानतुल्लाह खान से भी वक्फ बोर्ड में मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में पूछताछ की गई थी। उन पर अभी जांच एजेंसी की तलवार लटकी हुई है। वहीं आपके राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल समेत कई नेता केंद्रीय जांच एजेंसियों के घेरे में हैं। आप सुप्रीमो अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया पहले से जेल में बंद हैं। आप नेता आतिशी ने हाल ही में आरोप लगाया था कि भाजपा सरकार विपक्ष की आवाज दबाने के लिए केंद्र एजेंसियों का इस्तेमाल कर रही है और आगे भी Aam Aadmi Party के नेताओं को गिरफ्तार किया जा सकता है। और अब आपको बताते हैं कि केजरीवाल से मुलाकात के बाद क्या बोली आतिशी मार्लेना। दरअसल दिल्ली के कथित आबकारी नीति घोटाले में TiharJail में बंद मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से उनकी पत्नी सुनीता केजरीवाल ने मुलाकात की। सुनीता केजरीवाल के अलावा दिल्ली की कैबिनेट मंत्री आतिशी ने भी मुख्यमंत्री से मुलाकात की। इस मुलाकात के बाद आतिशी ने मीडिया से बातचीत में कहा कि मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से मिलते ही मैंने उनसे पूछा उनका हाल चाल, तो उन्होंने कहा कि आप लोग मेरी चिंता मत कीजिए, बस दिल्ली वालों की चिंता करो और उनका ख्याल रखो। उन्होंने मुझसे दिल्ली की जनता को मिलने वाली तमाम सुविधाओं का हाल जाना और निर्देश दिए कि गर्मियों में किसी को भी पानी की किल्लत नहीं होनी चाहिए। इसके साथ ही उन्होंने दिल्ली की माताओं बहनों से कहा है कि वह जल्द ही जेल से बाहर आएंगे और उन्हें एक हजार रुपए की सम्मान राशि देंगे। आतिशी ने कहा कि मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने मुझसे पूछा कि क्या स्कूलों में किताबें समय से पहुंच रही हैं, बच्चों को पढ़ाई में कोई दिक्कत तो नहीं आ रही, मोहल्ला क्लिनिक और अस्पतालों में जो समस्याएं चल रही थी वो समस्याएं हल हुई या नहीं, दिल्ली के लोगों को दवाइयां मिल रही हैं या नहीं। आतिशी ने यह भी कहा कि केजरीवाल ने यह सुनिश्चित करने के लिए कहा है कि गर्मी के मौसम में दिल्ली वालों को पानी की समस्या नहीं होनी चाहिए। उन्होंने दिल्ली की महिलाओं के लिए संदेश दिया है कि वो जल्द बाहर आएंगे और महिलाओं को हर महीने जो सम्मान राशि देनी है उसके लिए वो प्लान बना रहे हैं और जल्द ही उन्हें एक हजार रुपए की राशि मिलेगी। बता दें कि Aam Aadmi Party ने पहले दावा किया था कि सुनीता केजरीवाल को तिहाड़ जेल में जाकर अपने पति अरविंद केजरीवाल से मिलने की इजाजत नहीं मिली थी, जिसे लेकर Aam Aadmi Party ने अपनी नाराजगी जाहिर की थी। हालांकि बाद में आपने जानकारी दी थी कि सुनीता केजरीवाल को अरविंद केजरीवाल से मुलाकात की इजाजत मिल गई है। बता दें कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल इस समय तिहाड़ जेल में हैं। ईडी ने उन्हें इक्कीस मार्च को दिल्ली शराब नीति मामले में गिरफ्तार किया था। ईडी ने दिल्ली के पूर्व मंत्री सत्येंद्र जैन को इकतीस मई दो हज़ार बाईस को गिरफ्तार किया था। ये गिरफ्तारी चौबीस अगस्त दो हज़ार सत्रह को CBI की तरफ से दर्ज एफआईआर को आधार बनाकर की गई। आरोप था कि जैन ने कथित तौर पर दिल्ली में कई शेल कंपनियां बनाई या खरीदी थी। उन्होंने कोलकाता के तीन हवाला ऑपरेटर से चौवन शेल कंपनियों के जरिए सोलह करोड़ उनचालीस लाख रुपए का काला धन भी ट्रांसफर किया। दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया को ईडी ने दस मार्च दो हज़ार तेईस को गिरफ्तार किया। इसके पहले छब्बीस फरवरी को CBI ने गिरफ्तार किया था। दोनों ही एजेंसियों ने दिल्ली शराब घोटाले के मामले में सिसोदिया को आरोपी बनाया है। सिसोदिया के खिलाफ CBI ने भ्रष्टाचार निरोधी कानून और ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग कानून के तहत आरोपी बनाया है। बता दें कि शराब घोटाला से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में Aam Aadmi Party के कई नेताओं को ईडी अब तक गिरफ्तार कर चुकी है। कईयों से पूछताछ जारी है। वहीं इसके इतर पार्टी के करीब कई नेता ऐसे हैं जो अलग-अलग मामलों में जांच एजेंसी के रडार पर हैं। शराब घोटाला मामले में ईडी दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल समेत चार लोगों की गिरफ्तारी कर चुकी है। इनमें से एक को सुप्रीम कोर्ट से सशर्त जमानत मिलने के बाद जेल से रिहाई मिली है। बाकी के तीन नेता अभी सलाखों के पीछे हैं, यानी तिहाड़ जेल में बंद है। संजय सिंह जेल से रिहा हो गए हैं। बाकी सत्येंद्र जैन, मनीष सिसोदिया और सीएम केजरीवाल अभी तिहाड़ में ही बंद है। तो पार्टी के बड़े नेता सलाखों के पीछे हैं और जो बाहर हैं उनमें से कई नेताओं पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है, जिससे पार्टी के अंदर बवाल मचा हुआ है। वहीं पार्टी की बिखरती हालत को देखकर सीएम केजरीवाल तिहाड़ में बेचैन हो गए हैं, लेकिन कुछ कर नहीं पा रहे। सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। किसी और मुद्दे के साथ फिर से पेश होंगे, तब तक के लिए आप देखते रहिए capital tv. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।